अंदर कोर्ट्स का किरदार अहम होगा।
डॉक्टर साहब सवाल आपसे पीपल्स पार्टी पर मैं बात कर रही हूँ। जनूबी पंजाब के पंछियों का पीपल्स पार्टी में दिलचस्पी लेना क्या जाहिर करता है?
देखिए, पीपल पार्टी का कुछ होल्ड तो है ना साउथ पंजाब के अंदर, जिस तरह मैंने पहले भी कहा है कि वहाँ पे उनका जो मेन सपोर्ट बेस है वो फ्यूडल है, फ्यूडल फैमिलीज़ हैं, जितनी भी आप नाम ले लें बड़ी फैमिलीज़ और लैंडेड लैंडेड एरिस्टोक्रेसी है ना पाकिस्तान की, तो वो वो, वो जो हैं अट्रैक्ट कर रहे हैं कुछ लोगों को। लेकिन जब हम आते हैं सेंट्रल पंजाब में और नॉर्थ पंजाब में, वहाँ पीपल पार्टी को ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ेगी। यहाँ जो है पीपल पार्टी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रही है, क्योंकि यहाँ वहाँ तो एक कॉमन डिनोमिनेटर है ना, जो जिसका मैंने तज़किरा कर दिया है। जब आप सेंट्रल पंजाब में आते हैं तो वहाँ आपको एक कोई कोई असूल, कोई नज़रिया, कोई कोई आप आइंदा का कोई अच्छा नक्शा पेश करना होता है, जो मेरा ख्याल है कि पीपल पार्टी ने अभी तक पेश नहीं किया है।
हम्म हम्म।
लिहाजा पंजाब में, सेंट्रल पंजाब में और नॉर्थ पंजाब में मुकाबला दोनों उन्हीं पार्टियों में होगा जिनमें इससे पहले जो है वो होता रहा। अगर एक दो सीट पीपल पार्टी ने निकाल ली तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये है कि ये छोटे छोटे जो फैक्शन जो बन रहे हैं उसमें एक चीज़ आपको समझनी चाहिए कि ये शिफ्टिंग लीडरों की हो रही है, शिफ्टिंग हो रही है जो क्या कहते हैं, जो इलेक्टेबल्स की इलेक्टेबल्स की शिफ्टिंग,
अच्छा, इलेक्टेबल्स इलेक्टेबल्स की।
माल गनीमत लूटना चाह रहे हैं।
हाँ माल गनीमत है ना ये। अच्छा, लेकिन हमारे पास कोई ऐसा एविडेंस नहीं है कि एक पार्टी के डिक्लाइन से लोग दूसरी पार्टी को शिफ्ट हो गए हैं, हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है इस बात का।
हम्म। हाँ, ठीक है।
लिहाजा जहाँ तक पब्लिक है वो तो हैरान और परेशान बैठी है कि बड़े लोग, पैसे वाले लोग, साहिब इख्तियार लोग वो आपस की लड़ाई कर रहे हैं।
हाँ,
यही तो है पॉलिटिक्स की बदकिस्मती इस मुल्क की कि पॉलिटिक्स अवाम की नहीं है।
एग्जैक्टली। आपस में उलझे हुए हैं, चूंचे लड़ा रहे हैं, अवाम के बारे में कोई नहीं सोच।